नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल Gyan Shastra में आपका स्वागत है। हिंदू धर्म में मंदिर, घर या अन्य देव स्थलों पर पूजा पाठ करते समय सिर पर कपड़ा रखने की परंपरा है। पूजा पाठ करते समय हर किसी को कपड़े से सिर ढकने की सलाह दी जाती है। मान्यता के अनुसार जब भी आप पूजा करें, मंदिर जाएं या फिर हवन करें, विवाह के समय या पेड़ की परिक्रमा करें, तो उस समय आपका सर हमेशा कपड़े से ढका होना चाहिए। कहते हैं कि ऐसा करने से व्यक्ति को पूजा का पूरा लाभ मिलता है। लेकिन इसके पीछे का क्या कारण है और इससे क्या फ़ायदे होते हैं, चलिए आज इस वीडियो में हम जानते हैं। इस जानकारी के लिए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। और हाँ, अगर चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और अपने विचार हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके ज़रूर बताइएगा। दोस्तों, पूजा पाठ के समय सिर ढकने की परंपरा काफ़ी समय से चली आ रही है। पूजा के समय महिलाएं और पुरुष दोनों ही सर ढककर पूजा करते हैं। सिर ढकना सिर्फ महिलाओं के लिए नहीं, पुरुषों के लिए भी जरूरी होता है। पुरुष पूजा के समय रुमाल से सिर ढककर पूजा करते हैं। बड़े बुजुर्गों के पैर छूते समय भी महिलाएं दुपट्टा या साड़ी के पल्ले से सिर ढक लेती हैं। चलिए जानते हैं कि इसके पीछे क्या कारण है और इसके क्या फायदे होते हैं। गरुड़ पुराण के अनुसार पूजा या किसी शुभ कार्य को करते समय सिर का ढका हुआ होना चाहिए, क्योंकि इससे मन एकाग्र रहता है। माना जाता है कि जब सर ढका हुआ होता है तब हमारा ध्यान इधर-उधर नहीं जाता है और ध्यान आपका केंद्रित हो जाता है, जिसके कारण आपका पूरा ध्यान पूजा में रहता है और आप मन से ध्यान से पूजा कर पाते हैं। इस नियम का पालन करने से व्यक्ति को भाग्य का साथ भी दो गुना मिलता है, क्योंकि जब आपका पूरा मन पूजा में लगेगा तब भगवान को आप सही ढंग से याद कर पाएंगे, उनका ध्यान कर पाएंगे और भगवान को प्रसन्न कर पाएंगे। शास्त्रों के अनुसार पूजा करते समय सिर ढकना भगवान को सम्मान देने का प्रतीक माना गया है। कहते हैं कि जैसे बड़े बुजुर्गों के सामने सिर पर पल्ला रखा जाता है, वैसे ही ईश्वर के आदर के लिए भी सर को ढका जाता है। पूजा करते समय या मंदिर जाते समय सिर ढकने से हम नकारात्मक शक्तियों से बचे रहते हैं, क्योंकि बालों के जरिए नकारात्मक शक्तियां जल्दी हमें अपनी ओर खींचती हैं। जब हमारा सर ढका हुआ होता है तो नकारात्मक शक्तियों का प्रभाव हम पर जल्दी नहीं पड़ पाता है और हम सकारात्मक शक्तियों से घिरे रहते हैं, मन में सकारात्मक विचार आते हैं।
कहते हैं कि आकाश में हमेशा कई तरह की तरंगें निकलती रहती हैं, जिनमें कुछ खराब होती हैं और कुछ अच्छी। ऐसे में पूजा के दौरान जब हम ईश्वर का ध्यान करते हैं तो जो खराब तरंगें होती हैं वो भी हमें अपनी ओर आकर्षित करती हैं। अगर हमारे सर पर कपड़ा पड़ा होगा या हम सर पे पल्ला किए होंगे तो वो जो खराब तरंगे हैं, जो हानिकारक तत्व है, वो सर के जरिए हमारे शरीर में प्रवेश नहीं कर पाएंगे। और अगर हम सर पे कपड़ा नहीं करेंगे तो वो सिर के जरिए हमारे शरीर में हानिकारक तत्व प्रवेश कर जाएंगे। ऐसा होने पर हमें गुस्सा आ सकता है। इसलिए हमें सर पर पल्ला पूजा करते समय या मंदिर जाते समय करना चाहिए। सिर ढककर पूजा करने के पीछे की एक वजह ये भी है, वो है वातावरण को सकारात्मक बनाना। माना जाता है कि सिर पर पल्ला डालकर बैठने से व्यक्ति की मानसिकता बदल जाती है और जब मानसिकता बदल जाती है तो वो बहुत ज़्यादा आस्थावान बन जाता है। इससे व्यक्ति के शरीर से निकलने वाली ऊर्जा से उसके आसपास का माहौल अच्छा और सकारात्मक बनता है। शास्त्रों के अनुसार पूजा में काले रंग का इस्तेमाल करना वर्जित माना गया है, क्योंकि ये नकारात्मकता का प्रतीक होता है। क्योंकि हमारे बाल काले होते हैं, ऐसे में वो भी पूजा के मार्ग में बाधा डालते हैं। तो इस समस्या से बचने के लिए पूजा करते समय सिर को ढका जाता है। पूजा करते समय सिर ढकने के पीछे का कारण एक ये भी है कि जब आप सर को ढककर बैठते हैं तो आपका मन, आपका ध्यान केंद्रित होता है। जब ध्यान केंद्रित होता है तो आप ईश्वर से ज़्यादा अच्छे से जुड़ पाते हैं और उनके प्रति आपकी आस्था ज़्यादा होती है। शास्त्रों के अनुसार सभी व्यक्ति एक समान होते हैं। भगवान के दरबार में, भगवान के सामने कोई भी छोटा बड़ा पुरुष स्त्री ये सब नहीं होता है, सब एक समान होते हैं। और जब पूजा के दौरान स्त्री पुरुष, छोटा बड़ा, गरीब अमीर सब सर ढक कर बैठते हैं तो सब एक समान हो जाते हैं। सिर ढककर पूजा करने के पीछे का एक वैज्ञानिक कारण भी है कि जैसा कि बताया जाता है कि सर ढककर हवन में बैठने से आग की लपटों से आपके शरीर का तापमान नियंत्रित रहता है।
ऐसा कहा जाता है कि सर के जरिए हमें कई सारे रोग लगने का खतरा होता है। वैज्ञानिकों के अनुसार बालों में रोग फैलाने वाले कीटाणु आसानी से चिपक जाते हैं और ये कीटाणु बालों के माध्यम से शरीर में भी कई बार प्रवेश कर लेते हैं। ऐसा होने से इंसान को कई तरह की बीमारियां भी लग सकती हैं। वहीं अगर आपका सर ढका होगा तो इन कीटाणुओं से आपकी रक्षा होगी। दूसरा कारण ये भी है कि अगर सर ढका होगा तो बाल टूट करके नहीं गिरेंगे, ना ही किसी खाने की चीज़ में, ना प्रसाद में और ना ही भगवान के सामने। तो इसलिए भी सर को ढक कर रखना चाहिए। इसके अतिरिक्त एक अन्य वैज्ञानिक कारण ये भी है कि आकाशीय विद्युतीय तरंगे खुले सिर वाले व्यक्तियों के भीतर प्रवेश करके क्रोध, दर्द, आंखों में कमजोरी इत्यादि रोगों को जन्म देती हैं। इसी कारण सिर और बालों को ढक कर रखना हमारी परंपरा में शामिल है। इसके बाद धीरे-धीरे समाज की ये परंपरा बड़े लोगों को या भगवान को सम्मान देने का तरीका बन गई है। साथ ही इसका कारण ये भी है कि सिर के मध्य में सहस्त्राधार चक्र होता है। पूजा के समय इसे ढक कर रखने से मन एकाग्र बना रहता है, इसीलिए नग्न सिर भगवान के समक्ष जाना ठीक नहीं माना गया है। यही मान्यता है कि जिसका हम सम्मान करते हैं या जो हमारे सम्मान दिए जाने योग्य है, उनके सामने हमेशा सिर ढक कर रखना चाहिए। इसलिए पूजा के समय सिर पर और कुछ नहीं तो कम से कम एक रुमाल अवश्य ले लेना चाहिए। इससे मन में भगवान के प्रति जो सम्मान और समर्पण है उसकी अभिव्यक्ति होती है। भगवान भोलेनाथ की कृपा आप सब पर बनी रहे। तो मिलते हैं अगली नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए राधे राधे।